बिवानी में जिला पूलिस चालान मुक्त दीवस अभियान के तहट दूसरे दिन आमजन को मास्क वित्रित किये गई आपको बतादे कि जिला पूलिस के द्वारा लोगों को मास्क पहनने के लिए जागरूख करने के लिए पूलिस महानिदेशक हर्याना के आदेशा नुसार एक विशेश अभियान चलाया गया है इस अभियान के तहट लोगों को मास्क पहनने के लिए जागरूख किया गया पुलिस महानिदेशक हरियाना पंचकुला के आदेशा अनुसार जीला पुलिस द्वारा दो दिन के लिए एक विशेश अभियान चलाया गया है इस अभियान के तहट पूलिस द्वारा मास्क का परियोग ना करने वाले लोगों को मास्क पहनने के लिए जागरूग किया गया वो लोगों को मास्क भी वित्रित किये गए बताते चले कि पूलिस अधिक्षक संगीता कालिया के आदेश अनुसार जिला पूलिस भीवानी ने 10 से 11 अगस्त तक दो दिन का चलान मुक्त दिवस अभियान चलाया है इसी अभियान के तहट जिला पूलिस भीवानी के सभी प्रबंदक ठाना वचोकी इंचार्ज ने अपने अपने शेतर में पढ़ने वाले सारजनिक स्थानू वांचाल को रहागीर वा आमजंता को मास्क बाते चोंके इंचार्ज देविंदर सिंग ने कहा कि इस अभियान के तहट आमजं को जो घरों से बाहर किसी कार्ये के लिए बिना मास्क लगा कर जा रहे थे जीला पूलिस भीवानी द्वारा उनको चालान ना काट कर उन्हें मास्क दिये गई कोविड-19 महामारे के संक्रमन को रोकने वह इसके बचाव के बारे में विस्तार पूर्वक बताते हुए आमजं से घर से बाहर जाते समय दुकानों पर समान लेते समय किसी भी सार्जनिक्या सरकारी कार्याले में किसी भी कार्ये के लिए जाते समय अपने घर से निकलते ही मुह पर मास्क लगाने वो सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने की अपिल की गई बिवानी से समाचार एक्सप्रेस की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल झाल